परिजय मोहन और उसके पिटाजी बालकोनी में खड़े हैं वे प्राताकाल की ताजी हवा का आनंद ले रहे हैं मोहन सड़क की ओर उस्सापूर्वक कुछ देख रहा है पिटाजी बिजली के खंबों पर वा स्लेटी रंग का बॉक्स जैसा क्या रखा हुआ है बेटा वह एक ट्रांसफार्मर है ठीक है पिटाजी और इसका उप्योग क्यों किया जाता है किरपिया मुझे बताएं बेटा इसका उप्योग विद्यूत की वोल्टिता कम करने के लिए किया जाता है उड़ा केंद्रों पर उतपादित की जाने वाली विद्यूत की वोल्टिता कई हजार होती है ट्रांसफार्मर इस वोल्टिता को घरों के लिए 220 वोल्ट तक तथा उद्योगों के लिए 440 वोल्ट तक कम कर देता है ठीक है पिताजी और मैं इस बारे में और भी अधिक जानना चाहता हूँ ट्रांसफार्मरों के बारे में और अधिक जानने के लिए तुम्हें प्रत्यवर्ती धारा के बारे में समझना होगा तो चलो बच्चो, आज हम प्रत्यवर्ती धारा के विशे में अध्यन करेंगे उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्नि करने में सक्षम हो जाएंगे श्रणी बद्ध LCR परिपत का विशलेशन करना प्रतिबाधा तिर्भुज को निरूपित करना LCR परिपत में अनुनात की व्याख्या करना LCR परिपत में अनुनात की तीक्षणाता का वर्लन करना शक्ती गुडांक की गड़ना करना LC दोलनों का वर्लन करना ट्रांसफार्मरों को परिभाशित करना ट्रांसफार्मरों के प्रकारों को समझना ट्रांस्फार्मरों में उर्जाक्षय का विवेचन करना. श्रणी बद्ध LCR परिपत एक परिपत पर विचार करें, जिसमें प्रतिरोध R का एक प्रतिरोधक, प्रेरक कत्व, L का एक प्रेरक, और संधारिता, C का एक संधारित्र, एक AC स्रोध पर श्रणी क्रम में संगोजित हैं. माना की स्रोध वोल्ट दा Vm sin omega t के बराबर है. लूप पर किर्खौफ का नियम प्रेयुक्त करने पर हम प्राप्त करते हैं कि V बराबर Vr प्लस Vl प्लस Vc. उर्द्व अक्षपर की सीक्षण में Vr का प्रक्षेप Vr के बराबर होता है, जिसका अधिकतम मान Im और R का गुणनफल होता है. धारा फेजर I से पाई बटे दो आगे फेजर Vl प्रेरक पर वल्ट दा प्रदशित करता है. किसी क्षण में उर्द्व अक्षपर इसका प्रक्षेप Vl होता है, जिसका अधिकतम मान Im और XL का गुणनफल होता है. धारा फेजर I से पाई बटे दो पीछे फेजर Vc संधा रित्र पर वल्ट दा प्रदशित करता है. किसी क्षण में उर्द्व अक्षपर इसका प्रक्षेप Vc होता है, जिसका अधिकतम मान Im और Xc का गुणनफल होता है. अब हम वल्ट दा फेजरों Vr, Vl और Vc को सदिशिये रूप से जोड़ते हुए फेजर V प्राप्त करते हैं, जो परिपत पर नेट वल्ट दा दर्शाता है. V अधिकतम बराबर वर्क मूल Vr अधिकतम वर्ग प्लस Vc अधिकतम माइनस Vl अधिकतम वर्ग समकोन तिर्भोज नेट वल्ट दा तथा कला कोन के अधिकतम मान का समिकरण प्रदान करता है. 10,5 बराबर Vc अधिकतम माइनस Vl अधिकतम बटे Vr अधिकतम ओन का नियम प्रेयोक करने पर हम पाते हैं कि Vm बराबर Im गुणे वर्क मूल R वर्ग प्लस Xc माइनस XL वर्ग. हम परिपत की प्रतिबाधा वर्ग मूल R वर्ग प्लस Xc माइनस XL वर्ग के रूप में प्राप्द करते हैं. अब उप्रोक्त समिकरण निम्न रूप लेता है Vm बराबर Im और Z का गुणन फल. हम इस समिकरण को निम्न रूप में भी लिख सकते हैं Im बराबर Vm पटे Z या Irms बराबर Vrms पटे Z. श्रणी पत्थ LCR परिपत का फेजर चित्र हल परिपत के सभी बिंदूओं पर तादक्षनिक धारा का मान समान रहता है. I बराबर Im sin omega T प्लस Phi जहां Phi स्रोथ पर वोल्ट दा तथा परिपत में धारा के बीच कला अंतर है. तीनों घटकों पर तादक्षनिक वोल्ट दा के तादक्षनिक धारा से निम्न कला सम्बंद होंगे. प्रतिरोधक VR पर तादक्षनिक वोल्ट दा तादक्षनिक धारा I के साथ कला में है. प्रेरक VL पर तादक्षनिक वोल्ट दा धारा I से पाई बटे दो आगे है. पाइं बटे दो पीछे है प्रतिबाधा तिरभुज प्रतिबाधा तिरभुज का उप्योग प्रतिबाधा की गड़ना करने के लिए किया जा सकता है जब प्रतिरोध, प्रेरकत्व तथा संधारिता सभी परीपत में उपस्तित हों और प्रेरक प्रतिखात तथा धारिता प्रतिखात के बीच के अंदर कुल प्रतिखात हो। जब पराबर वर्ग मूल R वर्ग प्लस XC मैनस XL वर्ग विकन रूप में प्रतिबाधा Z के साथ संकोन प्राप्त होता है। LCR परिपत में अनुनाद अनुनाद ऐसे निकाईों में घटित होता है जिनमें किसी विशिष्ट आवरिती से दोलन करने की प्रवृत्ती होती है जब इस प्राकृतिक आवरिती के एकदम पराबर आवरिती वाला एक आवधिक वाहे पल इस निकाई पर लगाया जाता है अनुनात में वाहे आफदिक पलद्वारा निकाय को दी जाने वाली उर्जा अधिक्तम संभव धरपर होने पर निकाय में विशाल आयाम वाली दोलंगती होती है आवरिति ओमेगा नौट जिसपर धारा आयाम अधिक्तम हो जाता है परिपत की अनुनाद आवरित्ती कहलाती है ओमेगा नौट बड़ाबर एक बटे वर्कमूल एल्जी होता है अनुनाद में धारा दोलनों का आयाम पूरी तरह से प्रतिरोध आर द्वारा निर्धारित किया जाता है I M अधिक्तम बराबर V M बटे R होता है LCR परिपत में अनुनाद में तातिक्षणिक धारा I तथा वोल्टिता V कला में होते हैं LCR परिपत में अनुनाद की तीक्ष्णता वैद्धुतिक अनुनाद पर प्रतिरोध का प्रभाव अनुनाद वक्र की तीक्ष्णता को चीन करता है प्रतिरोध जितना ही छोटा होगा अनुनाद वक्र उतना ही तीक्ष्ण होगा परिपत का गुणवत्ता गुणांक Q, ओमेगा नौट L बटे आर होता है या एक बटे ओमेगा नौट C आर गुणवत्ता गुणांक का उप्योग अनुनाद शिक्रों की तीक्षनता को वर्नित करने के लिए किया जाता है यदि आर छोटा या एल बड़ा है तो ये इंगित करता है कि अनुनाद अधिक तीक्षन है तथा परिपत अधिक चैनात्मक है उधारण आए ल्सियार परिपत में अनुनाद का एक उधारण देखें ल्सियार परिपत की श्रिणी की अनुनाद अवरिती और क्यू गुणांक ग्याद करें जहां ल बराबर तीन हेन्री, सी बराबर सत्ताइस, माइक्रो फेराड तथा आर पराबर साथ दशमलाव चार ओम है परिपत की पून चोड़ाई अधिक्तम आधे तक कम करते हुए इसकी दीक्ष्णता गुणांक दो तक बढ़ाना अपेक्षित है आए इसका हल देखें दिये गए मान हैं ल बराबर तीन हेन्री, सी बराबर सत्ताइस कुणें दस की घाथ माइनस छे फेराड आर पराबर साथ दशमलाव चार ओम हम जानते हैं कि अनुनाद आवरित्ती एक बटे वर्कमोल एलसी होती है अब मानु को रखते हुए हम अनुनाद आवरित्ती एक सो ग्यारा रेडियन प्रती सेकंड प्राब्त करते हैं क्यों गुणांक बराबर ओमेगा आर एल बटे आर है अब मानु को रखते हुए हम क्यों गुणांक पैंदालीस प्राब्त करते हैं क्यूंकि Q आर के विर्द क्रमानु पाती है, इसलिए Q को दोगुना करने के लिए आर को आधा होना जाहिए. शक्ती गुडांक परिपत में विसरेत तातक्षनिक शक्ती है, P बराबर VI. एक पूर्ण चक्र पर शक्ती का समय माध्य, V-RMS कुणे, I-RMS कुणे, कौस फाई. हम निशकर्ष निकाल सकते हैं कि परिपत में आपूर्टी की गई और सच्छक्ती ना केवल वोल्टता तदा धारा पर निर्भर होती है, बलकि उनके बीच के एक अलाकून फाई की कोजिया पर भी निर्भर होती है. कौस फाई को परिपत का शक्ती गुडांक भी कहा जाता है. प्रती बाधा आरेक से हम शक्ती गुडांक को निम्नुवत परिभाशित कर सकते हैं. कौस फाई बराबर आर बटे Z, जो आर बटे वर्क मूल R, वर्क प्लस XL माइनस XC, वर्क के बराबर है. अब हम एक पूर्ण चक्र पर शक्ती का माथ्थे समय आगणित करने के लिए उप्रोक्त दोनों समिकरणों का उप्योग करते हैं. P बार बराबर I, RMS, वर्क तथा R का गुड़न फल. विबिन परिपतों में शक्ती गुडांक प्राकरण एक प्रतिरोध की ये परिपत यदि परिपत में केवल प्रतिरोधक है तो फाई बराबर चुनने कौस फाई कमान बराबर एक इसमें अधिक्तम शक्ती शह होती है. P बार बराबर V RMS और I RMS का गुड़न फल. प्राकरण दो शुद्ध प्रेरिकिये या धारितिये परिपत यदि परिपत में केवल प्रेरा किया संधारित्र है तो फाई बराबर माइनस पाई बटे दो या पाई बटे दो कॉस फाई कमान बराबर शुन्ने इसमें शक्ती शह नहीं हो दी. P बार बराबर शुन्ने प्राकरण तीन LCR श्रणी करम परिपत यदि परिपत में प्रेरक, संधारित्र तथा प्रतिरोधक हैं तो कॉस फाई कमान शुन्ने और एक के बीच रहता है. ऐसे परिपत में सदेव शक्ती ख्षय होता है. P बार बराबर V RMS, I RMS और कॉस फाई का गुणन फल. प्राकरण चार LCR परिपत में अनुनाद में शक्ती ख्षय. शक्ती केवल प्रतिरोधक में ख्षयत होती है. LCR परिपत में प्रेरा किया संधरित्र पर उश्मा के रूप में शक्ती क्षयत नहीं होती. L.C. दोलन हम मानते हैं कि आरंब में L.C. परिपत के संधरित्र C पर आवीश क्यू होता है और प्रेरक में धारा आई शूने होती है. उस समय संधरित्र के वैद्यूतिक शित्र में संचित उर्जा U.E. होती है तथा प्रेरक में संचित उर्जा U.B. चुनने होती है. संधरित्र अब प्रेरक के मात्यम से निरावेशित होना आरंब हो जाता है. धारा वामा वर्त प्रवाहित होनी आरंब हो जाती है. संधरित्र पर आवेश घड़ता है. लेकिन प्रेरक के चुम्ब की एक शित्र में उर्जा बढ़ जाती है. उर्जा संधरित्र से प्रेरक में इस्थानांत रित की जाती है. संधरित्र में संचित उर्जा पून रूप से प्रेरक के चुम्ब की एक शित्र में इस्थानांत रित करती जाती है. इस चरण में प्रेरक में धारा कमान अधिक्तम हो जाता है. अब प्रेरक से उर्जा का प्रवहा वापस संधारित्र की ओर बहने लगता है क्योंकि विद्ध दिक्षेत्र पुना बन जाता है प्रेरक से संधारित्र की ओर समस्त उर्जा का इस्थाना अंत्रन होता है ये परिस्थिती आरंबिक परिस्थिती के समान होती है सिवाई इसके की संधारित्र विप्रीत आवेशित होता है संधारित्र पुना निरावेशित होना शुरू हो जाता है धारा अब दक्षुन वर्ति दिशा में प्रवाहित होती है संधारित्र में संचित समस्त उर्जा प्रेरक के चुम्ब की एक्षेत्र पर इस्थानांत्रेत करती जाती है उर्जा अब प्रेरक से वापस संधारित्र की ओर प्रवाहित होने लगती है उर्जा का निरंतर आवागमन संधारित्र के विद्धिक्षेत्र तथा प्रेरक्के चुम्विकीक्षेत्र के बीच होता रहता है यह प्रक्रिया वी की निश्चित आवरिती पर जारी रहती है यदि LC परिपत में प्रतिरूद उपस्तित नहों तो LC दोलन अनंतिकाल तक जारी रहेंगे ट्रांस्फार्मर ट्रांस्फार्मर ऐसी युक्ति होती है जो AC वोल्टता वा धारा का आयाम घटाने या बढ़ाने के लिए उप्योग की जाती है ट्रांस्फार्मर में कोमल लहफ क्रोड होती है जिस पर तारों की दो कुंडलियां लिप्टी होती है एक प्रात्मे कुंडली कहलाती है जिस पर N-P लपेटे होते है और दूसरी दुद्यक कुंडली कहलाती है जिस पर N-S लपेटे होते है प्राथमिक कुंडली AC-EMF-0 से जुड़ी होती है दूधिय कुंडली ट्रांसफर्मर का आउंटपुट प्रदान करती है कोमल लोह क्रोट का उप्योग जुमिकिये फ्लक्स बढ़ाने तथा एक माथ्यम उपलब्द कराने के लिए किया जाता है जिसमें एक कुंडली के माथ्यम से लगभग समस्त फ्लक्स अन्य में चला जाता है प्राथमिक और दूधिय कुंडलीयों के माथ्यम से फ्लक्स परिवर्तित भी होता रहता है और इसलिए दूनों कुंडलीयों में एक EMF प्रेरित होता है ट्रांसफार्मर की क्रियाविधी जब प्रात्मिक कुंडली के सिरों के बीच प्रत्यवर्ती वोल्ड दा लगाई जाती है तो प्रत्यवर्ती धारा इसमें लोह क्रोड में एक परिवर्तन शील चुम्ब की एक शेत्र उत्पन्न करती है जो की चुम्ब की एक शेत्र परिवर्तन शील होता है इसलिए प्रात्मिक और दूटियक कुंडलियों के माध्यम से फिलक्स परिवर्ति भी होता रहता है और इसलिए दोनों कुंडलियों में एक EMF प्रेहरित होता है माना की फाई दोनों कुंडलियों के प्रत्यक लपेटे के माध्यम से चुम्ब की ए फिलक्स है पारस परिवर्ति प्रेहरित होता है प्रात्मिक कुंडलि में स्वाप्रेहर्ण से EMF प्रेहरित होता है EB बराबर माइनस NPD फाई बटे DT अब दोनों समिकरणों को विभाजित करने पर हम पाते हैं कि ES बटे EB बराबर NS बटे NP ये समिकरण ट्रांसफार्मर समिकरण कहलाता है इसे टर्मिनल वोल्टता के रूप में निम्नवत लिखा जा सकता है VS बटे VB बराबर NS बटे NP अनुपाद NS बटे NP ट्रांसफार्मर के लपेटों का अनुपाद कहलाता है ट्रांसफार्मरों के प्रकार ट्रांसफार्मर दो प्रकार के होते हैं उच्चाई ट्रांसफार्मर जब दूइत्यक वोल्टता प्रात्मिक वोल्टता से उच्चतर होती है तो ऐसा ट्रांसफार्मर उच्चाई ट्रांसफार्मर कहलाता है अब च्चाई ट्रांसफार्मर जब दूद्यक वोल्टिता प्रात्मिक वोल्टिता से निम्नतर होती है तो ऐसा ट्रांसफार्मर अपचाईद ट्रांसफार्मर कहलाता है वोल्टिता को उचाईद करने वाला ट्रांसफार्मर साथी साथ धारा को अपचाईद भी करता है जबकि वोल्टिता को अब चाहिद करने वाला ट्रांसफार्मर साथ ही साथ धारा को उच्चाहिद भी करता है IS पटे IP बराबर VP पटे VS बराबर NP पटे NS ट्रांसफार्मर के अनुप्रयोग तारों के माध्यम से विद्ध उर्जा का लंबी दूरियों तक संप्रेशन करने से पहले वल्टिता बढ़ाने के लिए इसका उप्योग किया जाता है ये विद्ध आपूर्टी उद्योग के आधार हैं जिनके कारण मांक शेत्रों से सुदूर इस्थ शेत्रों में विद्ध उत्पादन संभाव हो पाता है निमने वल्टिता परिपतों वाले विद्ध उत्पादों के अनुसार उप्योगत इस्तर तक आपूर्टी वल्टिता को कम करने के लिए इन में ट्रांसफार्मरों का काफी उप्योग किया जाता है आवर्दकों के इस तरह युकमित करने के लिए और माइक्रोफोन वा रिकॉर्ट प्लेट जैसी युक्तियों को आवर्दकों के इन्पुट से मिलान कराने के लिए सिंगनल तथा आउडियो ट्रांसफार्मरों का उप्योग किया जाता है आउडियो ट्रांसफार्मरों के कारण ही टेलिफोन परिपतों में तारों के एकलियुक में दो तरफा संप्रेशन कराना संभा होता है ट्रांसफार्मरों में उर्जा क्षय निम्न अनुसार है फलक्स क्षरन उर्जा काक्षय होता है जब प्रात्मिक द्वारा उत्पन समस्त फलक्स दूइतिय से नहीं गुजरता प्रात्मिक और दूइतिय कुंडलीयों को एक दूसरे के ऊपर लपेट कर इस हानी को कम किया जा सकता है कुंडलनों का प्रतिरोध कुंडलनों में उत्पन होने वाली उश्मा की कारण उड़ जाक्षय होता है मोटे तारों का इस्तिमाल करके इस हानी को कम किया जा सकता है भावर धाराएं लह क्रोड में भावर धाराओं की कारण उश्मा के रूप में उड़ जाक्षय होता है स्तरित क्रोट का उपयोग करके इस हानी को कम किया जा सकता है शेह थिल्ले लोह क्रोट के चुम्बकन वा विजुम्बकन के चक्रूं के दौरान उत्पन उश्मा के रूप में उर्जा काक्षा होता है कम शेथिल्ले पाशवाली क्रोड समक्री का उप्योग करके इस हानी को कम किया जा सकता है कुमल लौ क्रोड का उप्योग शेथिल्ले हानी और फलक्सिक शरन को कम करता है क्या आप जानते हैं समानांतर अनुनाद परिपत का उप्योग रिजेक्टर या फिल्टर परिपत के रूप में किया जा सकता है रेडियो ट्रांस्मीटरों में ऐसे परिपत उप्योग किये जाते है सन 1826 में फ्रांसीसी वग्यानिक फैलिक सावेरी द्वारा ये खोच की गई कि संधा रित्र विद्ध दोलन उत्पन कर सकता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं श्रिणी बद LCR परिपत में प्रतिरोदक पर तादक्षणिक वोल्ट ता तादक्षणिक धारा के साथ कला में होती है प्रेरक पर तादक्षणिक वोल्ट ता धारा आई से पाई बटे दो आके होती है संधारित्र पर दातक्षनिक वोल्टिता धारा आई से पाई बटे दो पीछे होती है प्रती बाधा तिर्भुज का उप्योग प्रती बाधा की गणना करने के लिए किया जा सकता है जब प्रतिरोध प्रेर कत्व तथा संधारिता सभी परिपत में उपस्तित हों अनुनात में वाहे आवधिक बल द्वारा निकाय को दी जाने वाली उर्जा अधिक्तम संभाव दर पर होने पर निकाय में विशाल आयाम वाली दोलनकती होती है LCR परिपत में अनुनात में तातिक्षणिक धारा आई तथा वुल्टता वी कला में होते हैं ट्रांसफार्मर ऐसी युक्ति होती है जो एसी वुल्टता वा धारा का आयाम खटाने या बढ़ाने के लिए उप्योग की जाती है ट्रांसफार्मर में कुंडलनों में उत्पन होने वाली उश्मा के कारण उड़ जाक्षा होता है मोटे तारों के इस्तिमाल करके इस हानी को कम किया जा सकता है कोमल लोह क्रोड का उप्योग शेथिल्ले हानी और फ्लक्स शरन को कम करता है